नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop. खबर शुरू करने से पहले एक जरूरी सूचना। हमारे संपादक सौरभ द्विवेदी निकल पड़े हैं यूपी के सफर पर। उनको देखने सुनने के लिए पहुंचे हमारे नए चैनल Lallantop UP पर, जहां ना सिर्फ चुनावी माहौल का पता चलेगा बल्कि देखने को मिलेंगे एकदम Lallantop ब्लॉग्स, लाइव सेशंस और भी बहुत कुछ। तो तुरंत कर लीजिए सब्सक्राइब और पूछिए क्या हाल है यूपी। लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बढ़ते हैं खबर की तरफ। kailash chandra meghwal, rajasthan BJP के वरिष्ठ नेता और विधायक Kailash Meghwal ने अपनी ही पार्टी के बड़े नेता और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष gulab chand kataria पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। एक चिट्ठी के जरिए 4 सितंबर को लिखी इस चिट्ठी में Kailash Meghwal ने आरोप लगाया है कि gulab chand kataria ने चुनाव में सीटों के बंटवारे में भ्रष्टाचार किया, साथ ही महापुरुषों के खिलाफ उनके विवादित बयान से पार्टी की छवि खराब हुई, जिससे उसे चुनावी नुकसान पहुंचा है। उन्होंने यह आरोप तक लगाया कि gulab chand kataria ने बीजेपी की एक महिला नेता और उनकी बेटी के खिलाफ दुष्प्रचार किया। जानते हैं क्या कहती है ये चिट्ठी। आज तक इंडिया टुडे के पास Kailash Meghwal की वो चिट्ठी है जिसमें उन्होंने एक गंभीर आरोप लगाए हैं। चिट्ठी की कुछ प्रमुख बातें ये हैं। gulab chand kataria ने पार्टी में सीटों के बंटवारे और पद दिलाने के एवज में लाखों करोड़ों रुपयों की हेराफेरी की। भ्रष्टाचार की जानकारी मिलने के बाद प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष अशोक परनामी ने लाखों रुपए कटारिया से वापस करने को कहा था। इससे पहले महाराणा प्रताप पर gulab chand kataria ने टिप्पणी करते हुए कहा था, हमारे पूर्वज 1000 साल लड़े, ये महाराणा प्रताप अभी गए ना, उसे क्या पागल कुत्ते ने काटा था जो अपनी राजधानी और अपना घर छोड़कर डूंगर डूंगर रोता फिरे। इस बयान के बाद राजपूत समाज का विरोध देखने को मिला और कटारिया को माफी मांगनी पड़ी। राजसमंद से भाजपा विधायक रही किरण माहेश्वरी के निधन के बाद उनकी पुत्री दीप्ति किरण को टिकट दिया गया, जो मात्र 5310 वोटों से जीत दर्ज कर सकी। इसके लिए कटारिया जी दोषी हैं। अगर कटारिया जी का बयान नहीं होता तो ये सीट 30-40 हजार वोटों से जीती जाती। कटारिया और उनके समर्थक किरण जी का अपमान करने और उनको नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं चूकते थे। gulab chand kataria ने किरण जी के खिलाफ अश्लील और गंदी भाषा में गुमनाम पर्चे छपवा कर बंटवाए। इसके अलावा और भी कई तरह के हथकंडों से उन्हें अपमानित और परेशान करने की कोशिशें की गईं। चिट्ठी में मेघवाल ने कटारिया के भगवान राम पर दिए गए बयान का भी जिक्र किया। उनके मुताबिक कटारिया ने कहा था कि अगर बीजेपी नहीं होती तो भगवान राम आज समुद्र में होते। मेघवाल का दावा है कि इस बयान की वजह से भी पार्टी को चुनाव में वैसी जीत नहीं मिल सकी जिसकी उसे उम्मीद थी। राजसमंद में बीजेपी प्रत्याशी दीप्ति किरण की जीत का अंतर कम होने के पीछे मेघवाल ने कटारिया को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने दावा किया है कि कटारिया ने चुनाव प्रचार के दौरान दीप्ति किरण का दुष्प्रचार किया और उनकी छवि खराब करने की कोशिश की।
मेघवाल ने यहां तक कहा है कि कटारिया ने दीप्ति किरण की मां और पूर्व भाजपा सांसद दिवंगत किरण माहेश्वरी के खिलाफ अश्लील और गंदी भाषा के पर्चे छपवाकर बंटवाए थे। चिट्ठी में मेघवाल ने राजस्थान उपचुनावों का विश्लेषण पेश किया। इसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से कटारिया के बयानों और नीतियों की वजह से उपचुनावों में जीत के अंतर में कमी आई और पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा। चिट्ठी के अंत में मेघवाल ने लिखा, मैं इस संबंध में भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल की बैठक में निंदा प्रस्ताव रखूंगा। माननीय नेता प्रतिपक्ष ने महाराणा प्रताप के बारे में अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के बारे में अनर्गल बयान दिया। इस कारण पिछले तीन उपचुनावों में वोटों की कमी देखने को मिली, जिससे पार्टी को हानि हुई। इसके लिए ये बैठक नेता प्रतिपक्ष की निंदा करती है। गुलाब चंद कटारिया का इस पर क्या कहना है वो भी जानते हैं। मंगलवार सात सितंबर को गुलाब चंद कटारिया ने उन पर लगाए गए आरोपों पर प्रतिक्रिया दी। एक वीडियो ट्वीट में उन्होंने कहा, Kailash Meghwal ने मेरे खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाने की बात की है। उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया को चिट्ठी लिखी है और कुछ आरोप लगाए हैं। पार्टी मेरे खिलाफ जो भी कदम उठाएगी मैं उसे स्वीकार करूंगा। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी दीपेंद्र ने। शुक्रिया।